दोस्तों जब बात करने वाले हैं 30x40 house plan की जैसा कि आप इस screen पर देख रहे होंगे इसी model को discuss करेंगे पूरा इसकी front television की बात करें तो एक normal front television और एक new अगर देखने को मिल रहा होगा आपको with porch के साथ मैंने डिजाइन किया है हमारे एक paid user है उन्होंने हमें contact किया और उनके कहने पर ये model को डिजाइन किया है उन्हीं का पूरा ये model है तो 30x40 फ्रट में पूरा discuss करूंगा इसका ground floor पर मैंने के का create किया है इस small house plan अगर आपने भी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें साथ वेल आइकन जरूर दबादें से मेरे आने वाले सभी video लगातार देख सके इस small house plan पर दोस्तों आपको लगातार updated वीडियो नए नए models देखने को मिलते हैं जो आप देखकर एक idea लेख सकते हैं और जब भी आप घर बनवाएं तो आप उस तरह के model create कर वा पाएं तो चलो जो आज का model है 30 वाई 40 फ्रिट में उसे discuss करता हूँ सब्सक्राइब मैं इसे zoom करके आपको दिखाता हूँ जिससे आपको उसका realistic view देखने को मिल जाए तो यह साड़े 3 फ्रिट का जो उपर boundary है पहले मैं इसे discuss कर लेता हूँ उसमें हर एक corner पर यह चार corner पर यहाँ पर आपको देखीगा यह design मैंने create की है यह आप ito का भी करवा सकते हैं यह यहाँ पर steel की railing लगवा सकते हैं और इसके बाद यह बीच में आपका देखी oval type का जो आप देख रहे हैं यह round color का यहाँ पर मैंने style create किया यह भी आप create करवा सकते हैं ऐसा बिल्कुल similar इस corner पर है और यह oval यहाँ पर create है इसके बाद similar बिल्कुल इस तरफ है तो यह पूरा railing का design हो गया जो आप front television देख रहे हैं अब हम बात करते हैं इसके ground floor की पहले मैं ब जो कि मैंने पोर्च create किया है यह पिलर मिलते हैं इसके उपर है यह round color का यह दिखिए का beam मैंने create किया round color का इसमें थोड़ा से color combination include कर दिया है इसके आपको इसका model और अच्छा लगे और इसके बाद यह पोर्च जो है 10 by 10 fit में लगबग बना हुए है और इसका main door आपका यह फ्रिंड में दो bedroom है इसलिए दोनों bedroom के लिए मैंने बाहर से एक stylist window दिया यह आप देख पार होंगे similar यहां पर भी देख पार होंगे आप इसका जो texture है वो आप देखिए zoom करके दिखाता हूँ जो style है यहां पर clear किया पहले छोटे छोटे चोटे दो पिलर है और उस पर यह गुम्टी टैप का बना हुए है तो ऐसा similar बिलकुल यहां पर है तो यह तो पोर्ज की बात होगी अब इसके जब main door से यह है यहां से जब entry करते हैं तो आपको एक gallery मिलती है इस gallery के left और right side दोनों तरफ corner पर bedroom क्रेड की है दोनों bedroom के लिए यहां से एक door दिया एक window भी है ऐस है हला कि लेप्रेंट की बात करें तो यहां से stairs आपका चर्णेक हो गए आप जाएंगे turn होकर फिर से वापश आ जाते हैं इसके just bugle में एक बड़ा सापको kitchen area मिलता है यह kitchen का area है जो की door यहां से side से window भी दिया है और just इसकी बात करें इस corner पर भी एक मैंने बड़ा से वैड room create हो जाते है और थे यहां पर latent बात नहीं create किया है क्योंकि रिक्वार्मेंट नहीं थी उनका पीछे भी जगह पड़ा है इसलिए मैं यहां पर सबसे पीछे एक door दिया है जिससे वह पास होकर पीछे जा सके उनका पीछे latent बात create पहले से already था क्योंकि उनकी requirement का recording बनाना थ अगर आप लेटन बात बनाना चाहते हैं तो आप इस stairs की नीचे latent बात को cover कर सकते हैं अगर नहीं करना चाहते हैं वहाँ पर तो आप इस bedroom को थोड़ा सा छोड़ा गर दे और यहां पर latent बात आप बना दे क्योंकि बैड्डूम यह लगव 15 फिट कहें तो 10 फिट का आप इस है यह पिलर जो है लगवग 7 फिट में और यह तीन फिट में पूरा डेजाइन कवर किया है यह राउंड कलर का और यह तो यह पूरा बनकर रेड़ी हो जाता तीस बाई चालिस में और फ़स्ट प्लोर जैसा कि मैं और लेडी डिसकस कर चुका हूं साड़े तीन फिट का च प्लान उसका दे चुका हूं तो यह मॉडल कैसा लगा जरूर बता है अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और चैनल को अगर आपने भी सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें अगर किसी भी टैप का मॉडल क्रेट करवाना चाहते हैं तो आपने पेड सर्वेश के इस